Hello everyone, स्वागत है आप सभी का RBOTTube क्लास में तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए जो कोश्चन ले करके आया हूँ ये कोश्चन क्लास 10 की मैट से कोडिनेट जिमेटरी एकसरसाइस 7.2 का कोश्चन नुबर 1 है आप बस इस वीडियो को ध्यान से देखे और कुछ नहीं चलिए शुरू करते हैं तो यहाँ पर आपनी सेक्षन फार्मूला पढ़ा है जहाँ पर M1 रेशियो M2 होता है मैं फार्मूले को इस डिसकस नहीं कर रहा हूँ तो मैं डारेट आपको फार्मूला बताऊंगा तो यह हमारा कोई पॉइंट है नाम दिया नहीं है तो लेट्स एबी एनी पॉइंट एंड पी एन अधर पॉइंट्स वेर इस लाइन डिवाइड इन्टू रेशियो 3 यह जो रेशियो दिया गया है वह यह बताता है कि जो लाइन है वह किस रेशियो में डिवाइड हो रहा है तो हमसे जो है इसका कोईडिनेट पूछा गया है यानि कि P X Y का कोईडिनेट पूछा गया है यहाँ पर A का जो कोईडिनेट दिया गया है माइनस वन कामा सेवन बी का जो कोडिनेट दिया गया है यह 4 कामा माइनस 3 दिया गया है अब यहां से हमें X और Y फाइंड करना है तो इसके लिए सेक्षन फार्मूला डेरेट आपको मैं इस्तेमाल करके बताऊंगा सल्यूशन we have two points a a-1,7 and b 4,-3 let p x,y be any point be any point which divide the line segment into two ratio तो यहां पर क्या है कि यह जो two है यह हमारा M1 हो जाएगा और यह जो three है यह हमारा M2 हो जाएगा by using section formula तो दोस्तों यहां पर हम section formula इस्तेमाल कर रहे हैं तो जो section formula मैं इस्तेमाल करूंगा वो होगा p x,y is equal to p अब यहां पर देखो मैं आपको दो चीजे बता देता हूँ जो section formula में x लिया जाता है वो लिया जाता है मैं यहां पर देखो x है तो उसके place पर यह रखूंगा और y है तो उसके place पर यह रखूंगा direct रखूंगा so m1 x2 plus m2 x1 over m1 plus m2 comma m1 y2 plus m2 y1 over m1 plus m2 मैं direct यह formula इस्तेमाल करूंगा आप चाहो तो ऐसे आलग अलग x की value find करो और y की value find करो फिर इसको p x comma y में रख दो coordinate मिलेगा but in this questions I directly use this formula where I find p x comma y so if you want you write it where this is x1 this is y1 this is x2 this is y2 this is m1 this is m2 और यह xy है तो यहां पर इन values को formula में put करेंगे here p m1 stand for 2 into x2 stand for 4 plus m2 stand for 3 into x1 stand for minus 1 minus की कोई भी value हो तो उसे bracket में रखें अच्छा रहेगा यह हो जाएगा 2 plus 3 comma m1 2 into y2 minus 3 plus m2 3 into y2 7 over 2 plus 3 when we solve it further we find 2 forza 8 यह plus और यह minus जब multiply होंगे तो minus बनेंगे 3 बन जा 3 over 5 comma यह देखे प्लस और minus multiply होंगे तो minus आएगा 2 3 जा 6 plus 3 7 जा 21 over 5 इनको further solve करेंगे we find here p 5 over 5 8 minus 3 remain होगा तो 5 आजाएगा minus 6 यहां से minus कर देंगे तो हमारे पास आजाएगा 15 over 5 ओके तो यहां पर divide करेंगे तो 5 होंजा 5 or 5 3 is 15 so this will be our coordinate of p 1 comma 3 so here we can write p x comma y is equal to p 1 comma 3 therefore we can say the value of x is 1 and the value of y is 3 so here we directly find the coordinate of p which is p 1 comma 3 okay so we finally write a line for this answer thus the coordinate of point is p 1 comma 3 answer okay so this will be our answer of this questions these are the coordinate of this point so I hope so you understand this questions if you want you write it or take a screenshot